हेलो फ्रेंड्स, मैं उदित आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम vartman me kon kya hai का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको कंप्लीट पूरी लिस्ट बताऊंगा, अभी तक की अपडेटेड लिस्ट है और इस टॉपिक से एग्जाम में एक से दो प्रश्न जरूर बनते हैं। फ्रेंड्स, पूरा कंप्लीट फोटो के साथ में पढ़ाऊंगा, कंप्लीट डिटेल पढ़ाऊंगा, तो आने वाले एग्जाम्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, ठीक है। मैंने इस वीडियो में आपके लिए बहुत मेहनत की है फ्रेंड्स, तो आप वीडियो को लाइक करके मेरा हौसला बढ़ाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये बहुत ही बेहतरीन सा सेशन, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स हमारा, वर्तमान में भारत की राष्ट्रपति कौन है? राइट आंसर है द्रौपदी मुर्मू वर्तमान में भारत की राष्ट्रपति हैं, प्रेसिडेंट हैं और ये पंद्रहवें नंबर की हैं, तो आपको क्रम भी इसका याद रखना है। और ये फोटो में देख सकते हैं आप, ये है भारत की वर्तमान में राष्ट्रपति श्री महामहिम द्रौपदी मुर्मू जी। एक प्रश्न बनता है कि भारत की राष्ट्रपति बनने वाली पहली आदिवासी महिला कौन है, तो वो है द्रौपदी मुर्मू जी। इसके अलावा चौंसठ वर्ष की आयु में भारत की राष्ट्रपति बनने वाली सबसे कम उम्र की व्यक्ति कौन बनी है, तो द्रौपदी मुर्मू। तो ये दोनों फैक्ट आपको याद रखना है फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, जो भारत का राष्ट्रपति होता है वो भारत के तीनों सेनाओं का सर्वोच्च प्रधान सेनापति होता है, तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन कई बार देखने को मिलता है। नेक्स्ट देखिए उपराष्ट्रपति, तो वर्तमान में उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़ जी, ये फोटो में देख सकते हैं, इनका क्रम याद रखिएगा, चौदहवें नंबर के हैं। देखिए एग्जाम में प्रश्न बनता है कि भारत का उपराष्ट्रपति संविधान के किस आर्टिकल में है, तो आर्टिकल 63 में। देखिए भारत का जो उपराष्ट्रपति होता है वो किसका पदेन सभापति होता है, तो राज्यसभा का पदेन सभापति होता है भारत का उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट देखिए भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी और इनका जो संसदीय क्षेत्र है साथियों वो कौन सा आता है, वाराणसी आता है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा ये साथियों तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री के पद के रूप में शपथ लिया है और ये पंद्रहवें नंबर के भारत के प्रधानमंत्री बने हैं। नेक्स्ट देखिए न्यायिक प्रमुख अब हम देख लेते हैं। मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय के वर्तमान में कौन है, डी वाई चंद्रचूड़ है और डी वाई चंद्रचूड़ ये कौन से क्रम के, पचासवें क्रम के हैं। देखिए डिटेल समझते हैं। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी, 28 जनवरी 1950 को। कहाँ स्थित है, नई दिल्ली में स्थित है सुप्रीम कोर्ट। किस आर्टिकल के तहत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना का प्रावधान है, तो आर्टिकल 124 के तहत। भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे, तो हीरालाल जे कानिया भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश थे और वर्तमान में कौन है, डी वाई चंद्रचूड़। देखिए फ्रेंड्स हर क्वेश्चन में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा जो एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। महान्यायवादी यानी attorney general of India Bharat के कौन है, तो ये है आर वेंकट रमणी और ये कौन से क्रम के हैं, सोलहवें क्रम के। देखिए जो भारत का महान्यायवादी होता है साथियों, भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार और भारतीय उच्चतम न्यायालय में सरकार का प्रमुख वकील होता है। अगर बात करें सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया की, तो वर्तमान में तुषार मेहता जी हैं और ये जो सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया होते हैं देश का दूसरा सबसे बड़ा कानून अधिकारी है, अटॉर्नी जनरल की सहायता करता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि जो मुख्य जो होते हैं वो भारत सरकार के महान्यायवादी होते हैं और इनकी जो सहायता करने के लिए बनाए जाते हैं सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया बनाए जाते हैं।
अब हम निर्वाचन आयोग देख लेते हैं। वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार है वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त। कौन से क्रम के? पच्चीसवें क्रम के। वहीं अगर बात करें अन्य चुनाव आयुक्तों की तो वह ज्ञानेश कुमार, सुखबीर संधू और अनूप चंद्र पांडे, इनका भी याद रखिएगा। वहीं अगर यहाँ पर निर्वाचन आयोग की बात हो रही तो निर्वाचन आयोग की स्थापना कब हुई थी? 25 जनवरी 1950 को। इसका सचिवालय नई दिल्ली में स्थित है। प्रतिवर्ष भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस का मनाया जाता है 25 जनवरी को। और भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन थे भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त। नेक्स्ट देखिए, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी कि कैग। तो वर्तमान में नियंत्रक और महालेखा परीक्षक है गिरीश चंद्र मुर्मू जी और ये कौन से क्रम के हैं? चौदहवें क्रम के। देखिए फ्रेंड, जो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक होता है इसका फुल फॉर्म सबसे पहले जान लीजिए, the controller and auditor general of India की नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति करता है। और किस अनुच्छेद में इसका वर्णन है नियंत्रक और महालेखा परीक्षक का? तो आर्टिकल 148 में। फ्रेंड्स, ये पॉइंट जो मैं आपको एक्स्ट्रा बता रहा हूँ ये सारे आपको जरूर याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बनता है। नेक्स्ट देखिए, महालेखा महानियंत्रक सीजीए कौन है वर्तमान में? तो याद रखिए एस एस दुबे हैं अट्ठाईसवें नंबर के। और सीजीए का फुल फॉर्म होता है कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स, ठीक है। अब देखिए सशस्त्र सेनाओं का प्रमुख हम देखेंगे। देश के दूसरे सीडीएस कौन बने हैं? तो लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान साथियों जो है देश के दूसरे सीडीएस बने, यानी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनाए गए हैं। भारत के पहले सीडीएस कौन थे? जनरल बिपिन रावत थे, जो कि हेलीकॉप्टर दुर्घटना में शहीद हो गए थे। तो आपको याद रखना है फ्रेंड्स, भारत के पहले भी, ठीक है। और वर्तमान में अनिल चौहान है। देखिए अब वायुसेना अध्यक्ष वर्तमान में भारत के कौन है? वी आर चौधरी वर्तमान में भारत के वायुसेना अध्यक्ष हैं और सत्ताईसवें नंबर के हैं। वहीं बात की जाए नौसेना अध्यक्ष वर्तमान में कौन है? तो अभी हाल ही में दिनेश कुमार त्रिपाठी भारत के नए नौसेना अध्यक्ष बनाए गए हैं और कौन से क्रम के हैं? छब्बीसवें क्रम के हैं। वहीं अगर थल सेना अध्यक्ष की बात की जाए तो उपेंद्र द्विवेदी जी हैं, अभी अभी हाल ही में बने हैं, तीसवें क्रम के हैं। वहीं अगर बात की जाए वायुसेना दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है तो आठ अक्टूबर को प्रतिवर्ष भारत में वायुसेना दिवस मनाया जाता है। नौसेना दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष चार दिसंबर को फ्रेंड्स, तो आपको ये भी याद रखना है। इसके अलावा थल सेना दिवस मनाया जाता है पंद्रह जनवरी को। देखिए फ्रेंड्स, ये तीनों दिवस जरूर एग्जाम में बनता है, ठीक है। फ्रेंड देखिए, वीडियो अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आ रही है, मेरी कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कमेंट सेक्शन में एक प्यारा सा कमेंट बताएं कि आपको मेरी मेहनत कैसी लग रही है। अब हम सचिव और सलाहकार देखते हैं। कैबिनेट सचिव वर्तमान में कौन है? राजीव गाबा जी वर्तमान में भारत के कैबिनेट सचिव हैं। प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव यानी चीफ सेक्रेटरी पीएम मोदी के कौन है? तो वो है पी के मिश्रा जी, ठीक है। वर्तमान में भारत के विदेश सचिव कौन है? विक्रम मिस्री जो है वर्तमान में भारत के नए विदेश सचिव बनाए गए हैं, पच्चीसवें नंबर के हैं और ये नए बने हैं इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। वर्तमान में गृह सचिव कौन है? अजय कुमार भल्ला जी। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? अजीत डोभाल। उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? पंकज कुमार सिंह। और मुख्य आर्थिक सलाहकार अनंत नागेश्वरन। और अजीत डोभाल का कार्यकाल फिर से जो है बढ़ा दिया गया और उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पंकज कुमार सिंह को बनाया गया है।
गुप्तचर एवं जांच संगठनों के प्रमुख हम देखेंगे। सीवीसी की बात हो रही है, देखिए फ्रेंड्स, तो केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन है वर्तमान में? प्रवीण कुमार श्रीवास्तव हैं, उन्नीसवें नंबर के हैं। वहीं बात की जाए सीवीसी की तो इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन। इसका गठन हुआ था 11 फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ को। वर्तमान में सीवीसी प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। सीबीआई की बात हो रही तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी प्रवीण सूद जो है वर्तमान में सीबीआई है, और यह फोटो में देख सकते हैं सीबीआई प्रवीण सूद को, ठीक है। सीबीआई को फुल फॉर्म होता है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में और सीबीआई का गठन हुआ था उन्नीस में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, सीआईसी की बात करें अगर मुख्य सूचना आयुक्त, तो भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त बने हीरालाल सामरिया, बारहवें नंबर के हैं। वहीं एनआईए यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए प्रमुख बनाए गए सदानंद वसंत दाते, ठीक है। चीफ, इसका फुल फॉर्म होता है चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, ठीक है, सीआईसी का। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। बात यहाँ पर बीएसएफ की हो रही, अर्धसैनिक बलों के प्रमुख। बीएसएफ के वर्तमान में जो महानिदेशक है वो है नितिन अग्रवाल, अभी हाल ही में नए बनाए गए हैं, इसलिए वेरी इंपॉर्टेंट है। बीएसएफ की बात हो रही है तो बीएसएफ का फुल फॉर्म होता है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। बीएसएफ की स्थापना हुई थी एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को, इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। और अगर बात की जाए यहाँ पर सीआरपीएफ की, सीआरपीएफ यानी केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के वर्तमान में जो महानिदेशक है वह अनीश दयाल सिंह, या फोटो देख सकते हैं। बात की जाए सीआरपीएफ की तो इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। स्थापना हुई थी सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को, मुख्यालय है नई दिल्ली में और मोटो इसका सेवा और निष्ठा। बात यहाँ पर सीआईएसएफ की हो रही है। सीआईएसएफ यानी केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के महानिदेशक कौन है? नीना सिंह, पहली महिला जो है महानिदेशक बनी है सीआईएसएफ की, इसलिए वेरी इंपॉर्टेंट है। और सीआईएसएफ का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। स्थापना हुई थी 10 मार्च 1969 में, मुख्यालय है नई दिल्ली में और इसका मोटो है संरक्षण और सुरक्षा। तो देखिए फ्रेंड, सीआरपीएफ और सीआईएसएफ में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, मैंने इसलिए पूरा डिटेल भी आपको दिया है। फ्रेंड देखिए, इसके अलावा मैं कंप्लीट पूरी लिस्ट बताऊंगा और लास्ट में मैं आपको मोदी कैबिनेट मिनिस्टर 3.0 का भी पूरा कंप्लीट कैबिनेट मिनिस्ट्रियों कैबिनेट मंत्रियों की पूरी लिस्ट भी आपको बताऊंगा फोटो के साथ में। फिर देखिए, एनएसजी के नए महानिदेशक बनाए गए हैं, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के नलिन प्रभात एनएसजी के नए महानिदेशक बनाए गए हैं, ठीक है। और बात यहाँ पर एनएसजी की हो रही तो एनएसजी का फुल फॉर्म होता है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स। इसका मोटो है सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा। स्थापना हुई थी 16 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को, मुख्यालय है नई दिल्ली में एनएसजी का। वहीं अगर बात करें एनडीआरएफ की, यानी कि राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल, इसके महानिदेशक बनाए गए हैं पीयूष आनंद जो है एनडीआरएफ के नए महानिदेशक बनाए गए हैं। एनडीआरएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? National disaster response force. स्थापना कब हुई थी? 2006 में। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। मोटो है आपदा सेवा सदैव।
अगर बात करें यहाँ पर हम नीति आयोग की, तो नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है? सुमन कुमार बेरी हैं। नीति आयोग की बात हो रही है तो नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या होता है friends? National institution for transforming India. NITI Aayog की स्थापना साथियों योजना आयोग के स्थान पर की गई थी। कब की गई थी ये याद रखिएगा, एक जनवरी 2015 को। इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में है। और इसके अध्यक्ष जो होते हैं साथियों भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, तो वर्तमान में कौन है? नरेंद्र मोदी जी। और बात की जाए नीति आयोग के सीईओ कौन है, तो वी वी आर सुब्रमण्यम साथियों नीति आयोग के सीईओ हैं। देखिए बाईसवें विधि आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, तो बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष हैं वर्तमान में ऋतुराज अवस्थी जो है वर्तमान में बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष हैं, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए प्रमुख आयोगों के अध्यक्ष और सचिव देख लेते हैं इंपॉर्टेंट। तो वर्तमान में एसएससी यानी कि कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष कौन है? राकेश रंजन जी हैं एसएससी के वर्तमान में अध्यक्ष। बात यहाँ पर एसएससी की हो रही तो एसएससी का फुल फॉर्म होता है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। गठन हुआ था चार नवंबर उन्नीस सौ पचहत्तर को। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। लोकपाल वर्तमान में लोकपाल के अध्यक्ष कौन है? तो अजय माणिकराव खानविलकर वर्तमान में भारत के लोकपाल अध्यक्ष हैं। अगर आपसे पूछे कि भारत के पहले लोकपाल अध्यक्ष कौन थे, तो पिनाकी चंद्र घोष साथियों भारत के पहले लोकपाल अध्यक्ष थे और दूसरे बने हैं अजय माणिकराव खानविलकर। देखिए सोलहवें वित्त आयोग के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं अरविंद पनगड़िया। अरविंद पनगड़िया सोलहवें वित्त आयोग के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। वित्त आयोग की बात हो रही है यहाँ पर, तो वित्त आयोग का जो गठन है साथियों वो होता है आर्टिकल 280 के तहत। तो इसका गठन कौन करता है वित्त आयोग का? तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा वित्त आयोग का गठन किया जाता है। नेक्स्ट देखिए राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग यानी कि एसटी कमीशन शेड्यूल्ड ट्राइब्स। तो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष हैं हर्ष चौहान, ये आप फोटो में देख सकते हैं। देखिए एसटी का फुल फॉर्म होता है शेड्यूल्ड ट्राइब, ठीक है। और बात करें अगर राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी इसका फुल फॉर्म होगा SC schedule commission schedule caste, इसका फुल फॉर्म होता है शेड्यूल कास्ट यानी अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष हैं किशोर मकवाना, अभी हाल ही में बनाए गए हैं। एससी और एसटी का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब, इनके अध्यक्ष याद रखिए। नेक्स्ट देखिए रेलवे बोर्ड की अध्यक्ष बनाई गई हैं, पहली महिला अध्यक्ष बनाई गई हैं जया वर्मा सिन्हा। रेलवे बोर्ड की नई अध्यक्ष बनी है जया वर्मा सिन्हा, ठीक है। और यहाँ पर अगर साथियों बात किया जाए सेबी की यानी भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड, सेबी का फुल फॉर्म होता है securities and exchange board of India. SEBI की वर्तमान में अध्यक्ष हैं माधवी पुरी बुच। ये वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, सेबी की नई अध्यक्ष बनाई गई माधवी पुरी बुच। और सेबी का जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई महाराष्ट्र में सेबी का हेडक्वार्टर स्थित है, तो याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड सीबीएफसी का जो है वर्तमान में सीईओ कौन है? रविंद्र भाकर जो है सीबीएफसी के वर्तमान में सीईओ हैं। और बात की जाए सीबीएफसी का full form central board film certification इसका फुल फॉर्म होता है।
और देखिए भारतीय बोर्ड समिति प्राधिकरण इसके अध्यक्ष देख लेते हैं। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, यानी सीबीडीटी के वर्तमान में अध्यक्ष बनाए गए हैं, नए नए बनाए गए हैं रवि अग्रवाल सीबीडीटी के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। जितने भी नई नियुक्तियां हो रही है उनको याद रखिएगा। सीबीडीटी की बात हो रही है, सीबीडीटी का फुल फॉर्म होता है central board of direct taxes. स्थापना हुई थी एक जनवरी उन्नीस सौ चौंसठ को, मुख्यालय है नई दिल्ली में सीबीडीटी का, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आपको याद रखना है सीबीडीटी के बारे में। नेक्स्ट देखिए ट्राई की बात हो रही है, अभी नए अध्यक्ष बनाए गए हैं ट्राई के, भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण हिंदी में इसको कहते हैं ट्राई को। ट्राई के अध्यक्ष बनाए गए हैं अनिल कुमार लाहोटी जी। अनिल कुमार लाहोटी ट्राई के नए अध्यक्ष बने हैं। ट्राई का फुल फॉर्म क्या होता है? Telecom regulatory authority of India. स्थापना हुई थी 20 फरवरी उन्नीस सौ संतानवे को। वहीं अगर बात किया जाए यूआईडीएआई यानी भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ कौन बने फ्रेंड्स, तो राइट आंसर हो जाएगा अमित अग्रवाल। यूआईडीएआई का फुल फॉर्म क्या होता है friends? Unique identification authority of India. इसकी स्थापना हुई थी 28 जनवरी 2009 को। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। देखिए फ्रेंड्स, इसको आप आधार कार्ड भी समझ सकते हैं, यूआईडी या आधार कार्ड बनाने वाली संस्था है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा यूआईडीएआई के बारे में। नेक्स्ट देखिए शिक्षण और अकादमिक संस्थान के प्रमुख देखते हैं। यूजीसी की बात हो रही है यानी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के अध्यक्ष हैं वर्तमान में एम जगदीश कुमार। इसका इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर नालंदा यूनिवर्सिटी के वर्तमान में कुलपति कौन है फ्रेंड्स? वो हैं अभय कुमार सिंह। नालंदा यूनिवर्सिटी का इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है फ्रेंड्स क्योंकि अभी हाल ही में इसका उद्घाटन हुआ है, मोदी जी के द्वारा इसको उद्घाटन किया गया नालंदा यूनिवर्सिटी के, इसलिए चर्चा में रहा, इसलिए कुलपति याद रखिए अभय कुमार सिंह। वहीं अगर बात की जाए सीबीएसई की यानी केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष हैं राहुल कुमार सिंह जो है वर्तमान में साथियों सीबीएसई के वर्तमान में अध्यक्ष है। सीबीएसई की बात की जाए तो इसका फुल फॉर्म होता है central board of secondary education, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड हिंदी में। स्थापना हुआ था 1921 में, इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में सीबीएसई का, ठीक है। सीबीएसई का भी बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स, प्रधान महानिदेशक प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो यानी पीआईबी के प्रधान महानिदेशक बनाए गए हैं, अभी हाल ही में बनाए गए फ्रेंड्स नए धीरेन्द्र ओझा जो है पीआईबी के नए महानिदेशक बनाए गए हैं, इसलिए वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और प्रसार भारती बोर्ड के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? नवनीत सहगल जो है साथियों प्रसार भारती बोर्ड के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान के अध्यक्ष हैं आर माधवन, ठीक है, तो याद रखिएगा ये फ्रेंड्स पूरी लिस्ट। नेक्स्ट देखिए प्रेस और मीडिया के प्रमुख देख लेते हैं। आकाशवाणी के महानिदेशक हाल ही में बनाई गई हैं मौसमी चक्रवर्ती प्रधान महानिदेशक बनाई गई हैं आकाशवाणी के। बीएसएनएल के हाल ही में नए एमडी बनाए गए हैं, एमडी का फुल फॉर्म होता है मैनेजिंग डायरेक्टर, और बीएसएनएल का भारत संचार निगम लिमिटेड। बीएसएनएल के जो नए एमडी बनाए गए रे रॉबर्ट जेरार्ड रवि, ये आप फोटो में देख सकते हैं। वहीं बात किया जाए press trust of India PTI के जो नए अध्यक्ष बने के एन के एन शांता कुमार पीटीआई के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। वहीं अगर बात किया जाए NBDA यानी इसका फुल फॉर्म होता है news broadcasters and digital association के नए अध्यक्ष बने हैं रजत शर्मा। ठीक है तो एनबीडीए के नए अध्यक्ष बने हैं रजत शर्मा। इसका गठन हुआ था एनबीडीए का तीन जुलाई 2007 को। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स, इसरो। इसरो की बात हो रही है, इसरो के नए अध्यक्ष जो वर्तमान में है एस सोमनाथ हैं, दसवें नंबर के। इसरो की बात हो रही है तो इसरो का फुल फॉर्म होता है Indian space research organisation. ISRO की स्थापना हुई थी 1969 में। इसका मुख्यालय है बेंगलुरु, कर्नाटक में। बात करें अगर परमाणु ऊर्जा आयोग की तो इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं ए के मोहंती, ठीक है। और बात करें अगर विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक कौन है, डॉक्टर उन्नी कृष्णन नायर वर्तमान में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी क्लास, मेरी मेहनत पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करिएगा। फ्रेंड्स देखिए, मैं लाइक आपसे बोल सकता हूँ, फ्री में कंटेंट दे रहा हूँ बहुत मेहनत करके, तो सभी बच्चे प्लीज़ वीडियो लाइक करके चैनल को शेयर कर देंगे ज़्यादा से ज़्यादा। हाल ही में भारतीय क्रिकेट टीम के नए हेड कोच कौन बनाए गए? गौतम गंभीर बनाए गए। फ्रेंड्स, अभी हम खेल संगठनों के प्रमुख देख रहे हैं। हाल ही में भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बनाई गई हैं पीटी उषा। फ्रेंड्स, ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि अभी ओलंपिक जो है चल रहे हैं और ओलंपिक पर मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाई है फ्रेंड, जाके जरूर देखिएगा, एग्जाम्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। और भारतीय पैरा ओलंपिक समिति के अध्यक्ष कौन है? यानी कि इंडियन पैरालंपिक कमेटी के अध्यक्ष देवेंद्र झाझरिया बनाए गए। फ्रेंड्स, वेरी इंपॉर्टेंट है। देवेंद्र झाझरिया साथियों वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। नेक्स्ट देखिए, भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम का नया मुख्य कोच किसको बनाया गया है? मनोलो मार्केज को भारतीय फुटबॉल टीम का नया मुख्य कोच बनाया गया है, मनोलो मार्केज को। नेक्स्ट देखिए, बीमा संस्थानों के प्रमुख देख लेते हैं। महानिदेशक कर्मचारी राज्य बीमा निगम के कौन बनाए गए? कमल किशोर सोन जो है साथियों, ये ईएसआईसी के नए महानिदेशक बनाए गए हैं। वहीं new India insurance company limited के सीएमडी कौन बनाए गए हैं? गिरिजा सुब्रमण्यम जो है वर्तमान में है। नेक्स्ट देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है, आर्थिक वाणिज्य संगठनों के प्रमुख हम देख लेते हैं। महासचिव के फिक्की यानी फिक्की के जो महासचिव बनाए गए हैं कौन है? शैलेश पाठक। और फिक्की का फुल फॉर्म क्या होता है? Federation of Indian chambers of commerce and industry. इसका फुल फॉर्म जरूर याद रखिए, कई बार पूछा जाता है। स्थापना हुई थी 1927 में, इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। ठीक है फ्रेंड्स, बात करें अगर यहाँ पर भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में, यानी सीआईआई के संजीव पुरी हैं। सीआईआई का फुल फॉर्म होता है friends confederation of Indian industry. बात करें अगर इफ्को की फ्रेंड्स, इफ्को के जो नए अध्यक्ष बनाए गए दिलीप संघानी बनाए गए। इफ्को का फुल फॉर्म होता है Indian farmers fertiliser cooperative limited. स्थापना हुई थी तीन नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को, मुख्यालय है नई दिल्ली में। वहीं बात करें अगर नैस्कॉम के, नैस्कॉम के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए? राजेश नाम्बियार बनाए गए हैं। नैस्कॉम का फुल फॉर्म होता है national association of software and service companies. और बात किया जाए स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अठासी में हुई थी। मुख्यालय कहाँ? नई दिल्ली में इसका मुख्यालय स्थित है।
अब हम बैंकों के प्रमुख अधिकारी देख लेते हैं। आरबीआई सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर शक्तिकांत दास, ये पच्चीसवें नंबर के हैं। और आरबीआई के मुख्य वित्तीय अधिकारी यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर कौन है? सुधा बालाकृष्णन है। फ्रेंड्स, आरबीआई की मुख्यालय है मुंबई में, स्थापना हुई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को। वहीं अगर बात की जाए आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, तो एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया था, तो ये भी आपको याद रखना है फ्रेंड्स। अब देख लेते हैं भारतीय स्टेट बैंक के बारे में। तो स्टेट बैंक, भारतीय स्टेट बैंक के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं सी एस शेट्टी, ये भी याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स, वेरी इंपॉर्टेंट है। और एसबीआई की स्थापना हुई थी एक जुलाई 1955 को और इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। State bank of India Bharat का सबसे बड़ा एक कॉमर्शियल बैंक है। अब हम देख लेते हैं जो प्राइवेट बैंक है उनके संस्थानों के प्रमुख। एक्सिस बैंक के वर्तमान में प्रमुख है अमिताभ चौधरी और सिडबी के जो वर्तमान में अध्यक्ष हो जाएँगे मनोज मित्तल, अभी हाल ही में बनाए गए हैं, बिल्कुल लेटेस्ट अपॉइंटमेंट मैं आपको बता रहा हूँ। सिडबी का फुल फॉर्म क्या होता है? Small industries development bank of India. गठन हुआ था 2 अप्रैल 1990 को, इसका मुख्यालय है लखनऊ यूपी में। तो फ्रेंड्स सिडबी के जो नए अध्यक्ष बनाए गए मनोज मित्तल, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आईबी यानी इंडियन बैंक एसोसिएशन, भारतीय बैंक संघ के अध्यक्ष हैं एम बी राव, फोटो में आप देख सकते हैं। अब हम देख लेते हैं मोदी सरकार 3.0 का पूरा कंप्लीट कैबिनेट मिनिस्टर। तो प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह वर्तमान में, गृह और सहकारिता मंत्री हैं वर्तमान में अमित शाह, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी जी हैं। फिर वित्त मामले और कारपोरेट मामलों की मंत्री निर्मला सीतारमन आप फोटो में देख सकते हैं। वर्तमान में विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर जी। फिर देखिए, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण रसायन उर्वरक मंत्री जेपी नड्डा जी। कृषि किसान कल्याण ग्रामीण विकास मंत्री बनाए गए शिवराज सिंह चौहान। यहाँ पर स्वास्थ्य मंत्री भी नए बनाए जेपी नड्डा और कृषि और किसान कल्याण ग्रामीण विकास मंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान। फिर नेक्स्ट देखिए, आवास शहरी ऊर्जा शहरी कार्य ऊर्जा मंत्री कौन बना गया? मनोहर लाल खट्टर। ये दोनों पूर्व सीएम है साथियों, ये मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम है और ये हरियाणा के हैं, ठीक है। तो आपको एमपी का और ये हरियाणा के पूर्व सीएम है। फिर देखिए, वाणिज्य और उद्योग मंत्री वर्तमान में कौन है? पीयूष गोयल जी हैं। फिर शिक्षा मंत्री, शिक्षा मंत्री यहाँ पर देखिए शिक्षा मंत्री जो है धर्मेंद्र प्रधान जी हैं। फिर संसदीय कार्य मंत्री, कोयला और खनन मंत्री बनाए गए प्रहलाद जोशी, आप फोटो में देख सकते हैं। लघु सूक्ष्म मध्यम उद्योग मंत्रालय किसके पास है? जीतन राम मांझी जो हैं सूक्ष्म लघु मध्यम उद्योग कैबिनेट मंत्री हैं। पंचायती राज, मत्स्य पालन, पशुपालन, डेयरी कैबिनेट मंत्री कौन है? राजीव रंजन जी हैं। इनका जो है उर्फ ललन सिंह, इनका ललन सिंह भी उपनाम है। फिर देखिए नेक्स्ट है पत्तन, पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री कौन बनाए गए हैं? सर्बानंद सोनोवाल साथियों बनाए गए हैं। नेक्स्ट देखिए, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री कौन है? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार हैं साथियों। संचार पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास कैबिनेट मंत्री कौन है? ज्योतिरादित्य सिंधिया, ये नए बनाए गए हैं इसलिए इंपॉर्टेंट है। रेल सूचना और प्रसारण सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव फिर से हैं। रेल मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव, सूचना प्रसारण और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री कैबिनेट मंत्री भी हैं। नागर विमानन मंत्री हैं किरण किरण राम मोहन नायडू, ठीक है।
और उपभोक्ता मामले खाद्य वितरण मंत्री हैं प्रहलाद जोशी। जनजातीय कार्य मंत्री बनाए गए हैं जे एल उराम जो है नए कैबिनेट मंत्री जनजातीय कार्य मंत्री बनाए गए हैं। कपड़ा मंत्री हैं गिरिराज सिंह वर्तमान में। पर्यावरण, वन और जलवायु मंत्री कैबिनेट मंत्री कौन है? भूपेंद्र यादव हैं। संस्कृत और पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत। महिला एवं बाल विकास मंत्री नई बनाई गई हैं। अन्नपूर्णा देवी जो है साथियों, ये भारत की नई कैबिनेट मंत्री बनी है, महिला और बाल विकास मंत्री। संसदीय कार्य अल्पसंख्यक कार्य मंत्री बनाए किरण रिजिजू। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी। श्रम एवं रोज़गार युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया, ठीक है। कोयला मंत्री खान मंत्री जी किशन रेड्डी। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री चिराग पासवान को बनाया गया है। साथियों वेरी इंपॉर्टेंट है, चिराग पासवान खाद्य प्रसंस्करण उद्योग कैबिनेट मंत्री बनाया गया है। लास्ट में जल शक्ति मंत्री सी आर पाटिल को बनाया गया है, very important, C R Patil जल मंत्री बनाए गए हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो हमने कंप्लीट फ्रेंड्स लगभग हंड्रेड प्लस हंड्रेड प्लस हमने वर्तमान में कौन क्या है देखा कंप्लीट। उम्मीद करता हूँ आपको क्लास पसंद आई होगी। क्लास पसंद आए लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बटन जरूर दबाएँ फ्रेंड्स, और एक कमेंट करके मुझे फीडबैक जरूर दीजिए कि आपको मेरी मेहनत कैसी लगी है, और आपके एग्जाम्स के लिए बहुत हेल्पफुल होगा साथियों अगर आपने लास्ट तक देखा है। देखिए फ्रेंड्स, पाँच हज़ार वन लाइनर लूसेंट जीके का निचोड़ नाइन्टी नाइन रुपीज़ की पीडीएफ है। इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच. आपको एग्जाम्स के लिए ऑल द बेस्ट.